कर दो कर दो कि लिए ओफिसियल एम आई रूम का लेटेस्ट अपडेट अवेलवल हो चुका है जिसे फिलाल में कुछ टाइम से यूज कर रहा हूं और इस वीडियो कंदर आपको में complete details देने वालाओ इस अपडेट से regarding कि अगर आप इसे यूज करने वाले हो तो आपको क्या pro देखनी को मिलते हैं और क्या cons देखनी को मिल जाते हैं तो बस वीडियो को फुल एंड टक वाच करते रहें ताकि आपको पदा चल सके कि इस रोम को आपको यूज करना चाहिए या फिर यूज नहीं करना चाहिए तो चलिए वीडियो को शुरूर करते हैं Hello everyone, I am MK and you are watching Take Office और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक जरूर करना क्योंकि आपका लाइक हमारे लिए काफी ज़्यादा important होता है यहाँ पर आगे करूब बढ़ते हैं तो आप देख सकते हो कि security patch 2020.618 का देखने को मिलता है बट क्या reality में performance आपको better मिलती है या नहीं हम आगे कर देखते हैं तो सबसे पहले हम focus करते हैं इसके नए features के बारे में जो कि add किया गए है और जो हाल फिलाल में आए गए features से उन्हें भी हम focus करेंगे और सास्याद इसके cons वगेरा भी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि latest आपको charging का animation देखनी को मिल जाता है जो कि flow, glow and web है वहाँ पर pocket mode और charging animation आपको चाहिए या नहीं उसे enable और disable भी आप कर सकते हो वहाँ पर clock format आपको unlimited देखनी को मिलता ही मिलता है अगर हमारे दिस्प्ले की ओड तो नए features में add कर दिया गया control and center में हमारा जो weather info अगर आप चाहो तो weather info को enable कर सकते हो या पर चाहो तो उसे disable भी है जो कर सकते हो जैसे कि यहाँ पर भी so कर रहा है तो यह पहले missing था अब available हो चुका है उपर की ओर चार नए option देखनी को मिलते हैं जैसे कि यूज control center इसका है जो left right switch करने का option hide करने का info का अगर आप इसे hide करते हो तो आप notice करोगे कि यहाँ पर जो आपको देखनी को मिलता है वाई-फाई, ब्रलतर, mobile network, और limitation यह हमारे जो change हो जाते हैं और आप देख से तो कि जो हमारे control center हो हलका slowly है जो swipe करता है तो battery low होने के बाद आपको हलका सा performance down देखने को मिलेगा और आप यह वाई restart करोगे तो इसमें आपको काफी जादा boosting देखने को मिलेगा आप देख से तो यह battery percentage 30% दिखाई दे रहा है जब कि यहाँ पर only on numbers हो हो रहा है ना कि यहाँ पर battery का graph नजरा रहा है dual status wire आपको मिल जाता है official build के अंदर भी कोई भी module डालने के जरूत नहीं है तो यह by default enable है जो कि इसका एक plus point मिल जाता है वही पर so कर सक्टर dual status wire ताकि आपका speed meter और अगर आप silent वगरे करें तो उसके भी icon है जो यहाँ पर so हो सके बाकि आपको LTE, all battery icon वगरा है जो features पहले भी मिलते थे अभी भी देखने को मिल जाते है वही पर अगर आते हैं हम अपने sound and panel की और तो यहाँ पर जो etching का port आता है उसमें extra features मिलता है sound assistant का बाट यहाँ पर यह features official build में missing है वही पर हम home screen के आते हैं और general setting पर जाते हैं automatic close folder है और infinity desktop scroll option देखने को मिलता है यहाँ पर dual face unlock देखने को नहीं मिलता है लेकिन Redmi के जो Net7 Pro है उसमें हमें dual face unlock का support मिल जाता है वहें पर गरम आते हैं privacy protection पर और इसे अगर हम enable करते हैं तो इसके बाद जो भी notification आएगा उसका icon आपको यहाँ पर timing के पास देखने को मिलेगा कुछ इस तरीके से तो काफी अच्छा feature से जो कि आपको बताया कि आपने क्या क्या open किया है वहें पर गर additional के और in करते हैं तो आपको full screen display में Android 10 और अगरा का पिल्स तो देखने को मिले जाता है जो कि काफी times हमें देखने को मिल रहा है और यहाँ पर आपको Google Assistant का option दिखाई नहीं देता है बट corner से swipe up करने पर यह काम करता है और यहाँ पर enable भी हो जाता है तो यह बस आपको देखने में दिखाई नहीं देता है लेकिन यहाँ पर available रहता है quick wall में आपको नया option दिखाई देता है जो कि wake up area है जिसके नुसर अपने quick wall के area को आप decide कर सकते हैं यह age से कितना दूर होना चाहिए क्योंकि अगर आप गलर temper use कर ले तो यह आपी corner पर back case के बज़ए से problem आ रहा है तो आप quick wall को side में रख सकते हो ताकि आपको problem ना आए और आप quick wall का benefit भी ले पाओ ते काफी अच्छा option जो कि देखने को मिल जाता है हाली में जो clean speaker का एक नया features आया था जो कि इस MI room में भी देखने को मिलता है नीची कर यह जितने भी option है perfect working मिलता है जिसमें आपको कोई भी problem देखने को नहीं मिलता है अगर हम आते है special features में तो आपको सब कुछ latest मिलता है जैसे के video toolbox गेम टरूल वगेरा जो कि मैंने आपको पहले भी है जो यहाँ पर बताया है यहाँ पर हम camera की उरा आते हैं तो camera में हमेशा है जो कुछ features हट जाते हैं तो कुछ आ जाते हैं जैसे कर हम यहाँ पर आते हैं तो आपको देखने को मिलता है movie frame जो कि portrait में भी काम करता है और यहाँ पर नॉर्मल photos भी काम करता है अगर हम filter क्यों आते हैं तो LIME और साथ ब्लैक आइस का जो हाल फिलाल में नया filter आया था वो भी आपको यहाँ पर available देखने को मिलता है और camera fully functional है यानि काम करता है आप FM radio भी यूज़ कर सकते हो जबकि HN port या कोई other port आते हैं उनमें आपको FM missing देखने को मिलता है जबकि यहाँ पर आपको available मिल जाता है जो कि इसका plus point है वही पर अगर आप चाहो तो अपने video जो record किया है उसे आप trim वगर भी कर सकते हो एक्टा tools भी देखने को मिलता है और sky mode वगर भी आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ पर अगर आप list view करते हो तो आपको नया animation देखने को मिलेगा तो हाल फिलाल के gallery में आएवा features है जो कि आपको इसके through भी देखने को मिल जाता है Gcam Pro पर काम करता है और हर बार हमें L1 का support मिला है जिसके वज़े से आपको अभी भी L1 का support मिल जाता है तो Amazon Prime Netflix आप यूज कर सकते हो यह पहले से तो आपको जो rooted नहीं मिलता है आप चाहों तो root कर सकते हो और root करने के बाद आप नेश्ट अप्टी भी पास रहेगा और एक बार आप डेटा के लिंग करते हो अपने प्लेइस्टोर का आपका प्लेइस्टोर भी सर्टिसफाइड रहता है और यहाँ पर जो untutu का score वह भी मुझे ठीक ठाक लगा है जो कि सही है 310457 का है और वहाँ पर आपको लेटेस्ट गेम डर्वो का सपोर्ट मिलता है जहाँ पर आप हर एक अप्लिकेशन को यूज कर पाऊए गेम डर्वो को यूज करते हो जो कि आप अपने home screen पर इंस्ट वगरा सेट करके रखते हो और contact number जो कि आपका emergency time में help कर सके तो आप जो इसका काफी जादा benefit ले सकते हो लेकिन उमीद करता हूं कि life में कभी भी आपको इसके यूज करने की जुरूत ना पड़े यानि आपके साथ कभी भी कोई ऐसा accident न हो तो यह मेरी उमीद है और यह जो यहाँ पर आप देख सकते हो कि recent panel है जो मैंने change कर रखा है तो यह नया info आपको इस MI room में देखने को मिलता है जो कि बाके अदर note 7 pro में मुझे देखने को नहीं मिला तगर हम आते हैं इसके home के settings पे तो आप देख पाए कि यहाँ पर rotation थमनी लो गया है जो recent का change करने का option जो क कि मुझे हलका सा week लगा RAM management और आप यहाँ पर देख सकते हो कि stuttering वी हलके फुल की देखने को मिल जाती है वही पर अगर हम बात कर दें PUBG का तो एक नजर हम डालते है PUBG की और तो हम यहाँ पर आ चुके है PUBG पर PUBG से मैं play नहीं करता हूं बट आप लोगे recommendation पर मैं PUBG पर आ चुका नजर आया इस ROM के अंदर और यहाँ पर आप देख से तो PUBG में फिलार प्ले कर रहा हूं जो कि मुझे दिक्कत नहीं आ रहा है PUBG को यूज करते हुए और यहाँ पर है जो हलका सा heat मुझे background में feel हो रहा है और अगर इसकी graphics की setting की बात करके कि क्या आप हमें set कर रहा हूं तो आ अच्छा सा है जो प्लस पॉइंट हमें मिल जाता है इसका यूज करते हुए वहीं पर आप देख सकते हो भाई मैं बिल्कुली नोग हूं फर्स ताइम प्ले कर रहा हूं तो यहाँ पर आप प्लीज कॉमेडी मत कर देना कमेंट सेसन में और यहाँ पर जो मुझे touch के कोई अब ज़्यादा दिक्कत देखनी को नहीं मिर रहा है और अब अब ज़स पबजे स्टार्ट हुआ है लेकिन हलका सा हीटिंग भी देखनी को मिर रहा है ऐसे भी गर्मी का मौसम है और यह जो पोको फोन है काफे ज़्यादा हीट होता है फिर भी है जो यहाँ पे मुझे क्या कुछ रहता है और यहाँ पर इसके कॉंस की बात करें तो पहले चीज कि आपको जो बैटरी में बैक अप थाबुत कम देहनी को मिलेगा यानि है जो हीटिंग था ज्यादा होगा तो आपको बैटरी था द्रेन देहनी को मिलेगा प्रफोर्मेंस ऑवराल सही है लिए ल और आपको जो काफी जादा बूस्टेश परफोर्मेंस देहनी को मिल सकता है और साइज अस्टिबिलीटी भी देहनी को मिल सकता है बट अभी के लिए जो भी है वो ठीक है लेकिन अभी भी कुछ इंप्रूव्मेंट के गुंजाइस बाकी है अगर आपको वीडियो पसंद करता है तो फिर से एक वेस्ट भाई लाइक जरूर कर देना और मिलते हैं इसी तरह के इंट्रेस्टिंग अपडेट के साथ और रोम्स के डिटेल के साथ तो बाबाए